नमस्कार दोस्तों, आइए सुनते हैं मिर्ज़ा फरहतुल्ला बेग की लिखी हास्य कहानी, इशरत ज़मानी बेगम। आप सच मानिए कि किसी की बुराई करने पर मेरी लेखनी नहीं चलती, परंतु आखिर धैर्य की भी सीमा होती है। इशरत ज़मानी बेगम और उनकी सास के झगड़ों से तंग आने के बाद यह लेख लिख रहा हूँ। खुदा मुआफ करे, उन दोनों से मुआफ़ी नहीं माँगता क्योंकि वे क़यामत तक मुझको मुआफ नहीं करेंगी। इशरत ज़मानी आँख नाक से ठीक सुदर्शना, रूप आकृति की अच्छी, बड़े घर की बेटी, पढ़ी लिखी सभ्य सुशीला, आँखों में लिहाज, निगाह में शर्म, बड़ों को बड़ा और छोटों को छोटा समझने वाली थी। परंतु बावजूद इसके ये गजब था कि छोटे बड़े नौकर चाकर सास ससुरे देवरानियाँ जेठानियाँ यहाँ तक कि मियाँ भी उससे खुश न थे। था क्या? बस यही कि जो बात जिस समय पर करनी चाहिए वह नहीं करती थी। ये नहीं कि वह किसी बिगाड़ के लिए ऐसा करती हो, क्योंकि लड़ने झगड़ने से वह स्वयं कोसों दूर भागती थी। मुसीबत ये थी कि वह जिस काम के पीछे पड़ जाती थी उसको पूरा किए बिना नहीं छोड़ती थी, चाहे दुनिया इधर की उधर क्यों ना हो जाए और उससे आवश्यक काम नष्ट भ्रष्ट क्यों ना हो जाए। लो देख लो ना, मियाँ दफ्तर जाने को तैयार हैं, शेरवानी टोपी पहनकर दालान में खड़े हैं, मोटर दरवाजे पर आ गई है, परंतु पानों की डिबिया कोठे पर से किसी तरह नहीं आती। बेगम साहिबा बैठी कुछ पढ़ रही हैं, ये नहीं समझती कि इस समय पान बनाने आवश्यक हैं या पढ़ना। मियाँ ने आवाज दी, बेगम मुझे देर हो रही है, पान बनाओ। उन्होंने पढ़ते पढ़ते ही उत्तर दिया, ठहरो अभी आई। जब और देर हुई तो सास ने पुकारा, ए है दुल्हन, आखिर ये निगोड़ा कहाँ का पढ़ना है कि मियाँ दफ्तर जाने को खड़े हैं और तुम जरा ख्याल नहीं करती। उन्होंने फिर वही उत्तर दिया, जी आई। अंत में जी अभी आई का सिलसिला यहाँ तक खींचा कि मियाँ तंग आकर पानों की डिबिया लिए बिना दफ्तर चल दिए। माँ ने कहा भी कि लाओ मैं पान बना दूं, परंतु भला वे कब मानने वाले थे। जी रहने दीजिए, मैं पान खाना ही छोड़ देता हूँ, कहकर भ्रिकुटी पर बल डाले बाहर निकल गए। ये ठीक है कि बी इशरत ने पढ़ने से अवकाश पाकर पान की डिबिया दफ्तर भेजी, परंतु वह जैसी गई थी वैसी की वैसी वापस आ गई। अब आप स्वयं ही सोचिए कि ये घर बिगड़ने की बातें हैं या नहीं। एक तो यह दूसरे खुदा बचाए, हम लोगों को आदतें ऐसी पड़ गई हैं कि ज़रा ज़रा सी बात को दिल में लिए बैठे रहते हैं और फिर इस पर अपने मन से वे हाशिए चढ़ाते हैं कि ईश्वर ही बचाए।
इसी कारण कई बार यहाँ तक खिंचती है कि आखिर टूट जाती है। देखा जाए तो हम लोगों में सबसे अधिक झगड़े का झोंपड़ा घर का प्रबंध है। सास समझती है कि मैं घर की बड़ी हूँ, सारा प्रबंध मेरे हाथ में रहना चाहिए। बहू समझती है कि गवर्नमेंट पुरानी हो गई, अब मुझे यहाँ का प्रेसिडेंट होना चाहिए। सास अपने इजार बंद से कुंजियों का गुच्छा नहीं खोलती। बहू असहयोग से काम लेकर सर्वथा अलग सी और खिंची खिंची सी रहती है। यदि सास ने किसी काम को कहा भी तो उन्होंने कहकर टाल दिया। सास नहाने जा रही हैं, अनाज देने को देर हो रही है। उन्होंने इजार बंद से कुंजियों का गुच्छा खोलकर बहू की ओर फेंका और कहा, देखना दुल्हन, जरा करीमन को अनाज दे देना, परंतु हर चीज़ स्वयं तोल कर देना, नहीं तो यह शैतानी डंडी मारकर ड्योढ़ा अनाज निकाल लेगी। बहू ने कहा, आप ही दे दें तो अच्छा है। पहली बात ये कि मुझे मालूम नहीं कि कौन सी चीज़ कितनी दी जाती है। दूसरे, मैं इस समय ब्लाउज सी रही हूँ। फिर क्या था? सास साहिबा बिगड़ ही गई और कहने लगी, ओहो, और नन्ही बन जाओ। माशा अल्लाह वर्ष भर से घर में हो। तुमको ये भी खबर नहीं कि कितना कितना अनाज दिया जाता है। मेरा क्या है? ना दो, स्वयं ही भूखी रहोगी और जो दफ्तर को खाना जाने में देर हुई तो देखना वे आपके मियाँ आकर क्या कोलाहल मचाते हैं। आप जानते हैं कि आजकल की लड़कियों के मुँह पर कुछ ताला तो होता ही नहीं। उन्होंने भी जरा चुभते हुए शब्दों में कहा तो आखिर मुझे मालूम होता तो क्यों कर मालूम होता? कभी आज तक मैंने अनाज दिया है? कभी कुंजियाँ आपके इजार बंद से खुली हैं? अनाज दें तो आप दें, कपड़ा सेतें तो आप सेतें, जिस चीज़ को देखो ताला है और उसकी कुंजी आपके पास है। अब रहे वे तो उनको स्वयं ही मालूम है कि मैं इस घर में मेहमानों की तरह रहती हूँ। समय पर खाना नहीं गया तो मैं उसकी जिम्मेदार की होने लगी। वे होंगे जिनके हाथ में अनाज और रसोई घर का प्रबंध है। बी इशरत ज़मानी की सास में इतना साहस तो था नहीं कि वे बात को बढ़ाएँ, क्योंकि जानती थी कि यदि सख्ती की और यह मायके चली गई तो बेटे को क्या उत्तर दूँगी। परंतु इसके साथ ही वे अपनी बात को नीचा करना भी नहीं चाहती थीं। इसलिए उन्होंने ये किया कि कुंजियाँ बहू के सामने फेंक कर हमाम में चली गईं। बहू भी आखिर बड़े घराने की बेटी थी। यद्यपि स्वभाव अच्छा पाया था, परंतु रोज रोज की दांता किलकिल से देवता भी दानव हो जाता है, इसलिए वे भी खिंच गईं। कुंजियाँ जहाँ पड़ी थीं वहीं पड़ी रहीं और ये बैठी ब्लाउज सीती रहीं।
ब्लाउज समाप्त हो गया तो पजामा काटने बैठ गईं। परिणाम ये हुआ कि बारह बज गए और चूल्हे उसी तरह ठंडे पड़े रहे। भला करीमन इस सास बहू के मामले में क्यों हस्तक्षेप करती? वे इस सिद्धांत को भली प्रकार जानती थीं कि घर में लड़ाई लड़वाओ और शासन करो। उन्होंने बी इशरत ज़मानी से एक आध बार झूठे मुँह आकर पूछा भी कि बहू, आज खाना नहीं पकेगा। परंतु जब इधर से कोई उत्तर नहीं मिला तो ये भी मर्दाना में जाकर मिस्टर फैजो के पास बैठकर गप्पें उड़ाने लगी। सारांश खुदा खुदा करके बड़ी बी हमाम से निकली, बुड़बुड़ाती हुई दालान में आई। बहू के सामने से कुंजियाँ उठाईं, कोठरी का ताला खोल अनाज निकालकर बी करीमन के हवाले किया और इस प्रकार कोई तीन बजे खाना तैयार होकर दफ्तर गया। भला तीन बजे कोई खाना खाने का समय है? जैसा गया था वैसा का वैसा ही वापस आ गया। इसके पश्चात समझ लीजिए कि दफ्तर से आने के बाद घर वाले मियाँ ने क्या कुछ ऊधम न मचाया होगा। सास ने सारा दोष बहू के सिर पर थोपा। बहू ने शराफत से काम लिया कि उस समय तो मुँह से कुछ न बोली, परंतु साय समय अपने कमरे में जाकर सारा किस्सा सुना दिया। मियाँ अजीब मुसीबत में थे, न माँ को कुछ कह सकते थे और न बीवी को। अंत में क्रोध पीकर मौन हो गए, परंतु इन झगड़ों के कारण मन मैला हो गया। ये सब कुछ आखिर क्यों हुआ? बस इसीलिए हुआ कि न सास ने परिस्थिति का विचार किया और न बहू ने। सास साहिबा सदा ही अनाज दिया करती थीं तो उस दिन भी दे देती। आखिर अनाज देने में ऐसा समय ही कौन सा लगता है? अब रहा बहू का ये कहना कि मुझे क्या मालूम कौन सा अनाज कितना दिया जाता है तो ये भी कुछ बुरा मानने की बात नहीं थी। उसने कुछ झूठ तो बोला ही नहीं था। बड़ी बी को इस आयु में सच्ची बात का बुरा मानना कुछ शोभा नहीं देता था। अब रही बहू तो उनको ऐसे आवश्यक काम को छोड़कर ब्लाउज सीने लग जाना कुछ ठीक नहीं था। ब्लाउज कुछ भागा तो जाता ही नहीं था। ये अवश्य है कि उन्होंने इससे पहले कभी अनाज नहीं निकाला था और ये मालूम नहीं था कि कितना कितना अनाज दिया जाता है तो इसके संबंध में वे यदि सास से पूछ लेती तो क्या हानि थी। बात यह है कि अवसर को समझकर कोई बात न करना सदा झगड़े पैदा करता है। सास और बहू को किसी दावत या बारात में मिलकर जाना बस गजब था। सास ठहरी पहले जमाने की बुढ़िया कि पुरानी रीतियों से जरा इधर उधर होना उनके निकट नास्तिकता या पाप से कम नहीं था। पति मर चुके थे, इसलिए मेहंदी तो नहीं लगाती थी, परंतु अच्छा कपड़ा और भूषण पहनने में जवान लड़कियों को मात देती थीं। ये अवश्य है कि उनके कपड़े और भूषण पुराने ढंग के होते थे, परंतु होते थे बड़े ठाठ के।
कादो दुपट्टा, उस पर टिका हुआ सुनहरी फीता, बाबर लेट की अंगिया कुर्ती, उस पर बारीक मलमल का कुर्ता, अतलस का तंग मुहरी का पजामा, पजामे में लटकता हुआ लाल रेशमी इजार बंद इजार बंद में चांदी के लच्छे में पड़ी हुई कुंजियाँ, कानों में जड़ाऊ बालियाँ, हाथों में सोने की चूड़ियाँ। सारांश, जो जो चीज़ें उन्होंने जवानी में पहनी थी, उनमें से एक को भी इस बुढ़ापे में नहीं छोड़ा था। इत्र मलने का शौक था, सदा खस या मोतिया के इत्र से उनके कपड़े बड़े महकते थे। इस डर से कि कोई आपत्ति न उठा बैठे कभी कभी कह भी दिया करती थी कि मेरे मियाँ मर गए तो क्या हुआ, मेरा चाहने वाला बेटा तो मौजूद है। अब इन बड़ी बी के रंग को देखिए और बहू के रंग पर दृष्टि डालिए। ये पढ़ी लिखी थी, इसलिए प्रत्येक नया फैशन सबसे पहले इनके घर में घुसता था। पुराने ढंग की कुछ चीजें भी इनको जहेज में मिली थीं, परंतु वे इन्होंने थोड़े ही दिनों में ठिकाने लगा दी। भूषणों को गलवाकर नेकलेस और बुंदे बनवाए, कपड़ों को काट छांट कर नया रंग दे दिया या मामाओं और उनकी लड़कियों के हवाले किया। अब ट्रंकों और सूटकेसों में रह गया क्या कि मूल्यवान साड़ियां, अच्छे अच्छे ब्लाउज, रेशमी जुराबें, ऊंची एड़ी के जूते, सैंडल और चप्पलें, हल्के फुल्के भूषण, हीरे के बुंदे, जड़ाऊ पतले पतले नेकलेस, प्लैटिनम की चूड़ियां, कुछ अंगूठियां और बस। मौलवी अशरफ अली की बेटी के ब्याह में दोनों को बुलावा आया। बड़ी भी तो जरा सी देर में अपने पुराने ढंग के कपड़े पहनकर तैयार हो गईं, परंतु इशरत ज़मानी है कि उनका बनाव श्रृंगार किसी तरह संपन्न ही नहीं होता। कदादम दर्पण के सामने खड़ी हैं, एक ब्लाउज पहनती हैं और उतार देती हैं, एक साड़ी पहनती हैं, पसंद नहीं आती उतार देती हैं। अब यदि साड़ी और ब्लाउज दोनों खुदा खुदा करके पहन भी लिए तो दोनों ने मेल नहीं खाया, इसलिए दोनों उतार दिए गए। खैर, कोई घंटे डेढ़ घंटे में ये कठिनाई आसान हुई। अब गहनों का नंबर आया। इसकी उलट फेर में भी कोई डेढ़ घंटा भर लग गया। इसके पश्चात आप ही विचार कीजिए कि इन दो अढ़ाई घंटे में बड़ी बी का क्या कुछ न रक्त औंटा होगा। अब जो बहू साहिबा कमरे से बाहर तशरीफ लाई तो बुढ़िया के आग ही तो लग गई। जरा मौलवी अशरफ अली के घर को देखिए, जहां रसूल और अल्लाह के नाम के सिवा कुछ होता ही नहीं, और इन बेगम साहिबा के लिबास को देखिए।
जलकर बड़ी बी बोली, वाह बेटा वाह, या तो कमरे में से निकलती ही नहीं थी, या निकली हो तो इस रंग में निकली हो। भला कौन तुमको देखकर कहेगा कि ये किसी मुसलमान घर की लड़की है? मौलवी साहिब के यहाँ ये कपड़े पहनकर जाओगी तो नक्को बन जाओगी। तुम तो भला क्यों शर्माने लगी? हाँ, मुझे शर्माना पड़ेगा। सब यही कहेंगे कि इस सास को अल्लाह ने इतनी भी तौफीक नहीं दी कि बहू को संभाल कर रखें। जरा नवाब इनायत अल्लाह खां के घराने को देखो और उनकी उस बहू को देखो। जाओ बेटा जाओ, पहले आदमियों के से कपड़े पहन कर आओ। पहले तो ये कि स्वतंत्र विचार वाली कब उचित समझ सकती थी कि बड़ी बी के कहने से फैशन छोड़ दिया जाए। दूसरे, पुराने नमूने के कपड़े अब रहे ही कहाँ थे जो पहने जाते। इसलिए बहू ने कहा, बी अम्मा, मेरे पास तो अब इसी नमूने के कपड़े रह गए हैं। सास ने कहा, अरे बीबी, ये तुम क्या कह रही हो? तुमको दहेज में क्या कुछ नहीं मिला? अल्लाह बख्शे तुम्हारे ससुर ने क्या कुछ बनवा कर नहीं दिया? और तुम कह रही हो कि मेरे पास इन कुछ हिंदूवानी कपड़ों के सिवा अब कोई कपड़ा नहीं है। ये भी अच्छी हुई, कल को कहोगी कि मेरे पास दहेज का कोई गहना ही नहीं रहा। जाओ जाओ, कपड़े बदलो, मैं तुम्हारी ये बातें नहीं सुनूँगी और न इन कपड़ों में तुमको साथ ले जाऊँगी। बहू ने कहा तो आप ही चलकर देख लें कि मैं सच कह रही हूँ या झूठ। ये जरा खुदा लगती बात थी, इसलिए सास बहू दोनों कोठे पर पहुँची। बहू ने कुंजियाँ लेकर सारे ट्रंक और सूटकेस खोल डाले और बड़ी बी ने कपड़ों को निकालना आरंभ किया। ट्रंक में से सब कपड़े निकालती और जब मतलब का कोई कपड़ा ना निकलता तो बुड़बुड़ाती हुई उन कपड़ों को गूदड़ की भांति ट्रंक में ठूंस देती। सारांश सारे ट्रंक और सूटकेस देख डाले, परंतु उनसे एक कपड़ा भी न निकला जो उनकी इच्छा के अनुकूल होता। अंत में जलकर कहा, यदि तुम्हारे पास कपड़े नहीं हैं तो मेरे कपड़े पहनकर चलो। ये भला किस प्रकार संभव हो सकता था कि नए जमाने की लड़की तंग पाजामा और रंगिया कुर्ती पहनकर तीन गज का दुपट्टा ओढ़े? घर बिगड़ जाए तो बला से बिगड़ जाए, परंतु फैशन के विरुद्ध किसी प्रकार कार्य नहीं किया जा सकता। परिणाम ये निकला कि बहू ने शादी में जाने से इनकार कर दिया। बड़ी भी गई, पूछा गया बहू क्यों नहीं आई, तो कह दिया उनका स्वास्थ्य ठीक नहीं है। मैं आपसे पूछता हूँ कि इन दोनों में गलती किसकी है? आपको चूँकि नए जमाने की हवा लगी है, इसलिए आप तो यही कहेंगे कि गलती बड़ी बी की है, परंतु मैं ये कहूँगा कि गलती भी इशरत की है। प्रत्येक वस्तु के लिए स्थान और अवसर होता है। कहावत विख्यात है, खाए मन भाता पहने जग भाता। भला मौलवी अशरफ अली के यहाँ इस रंग में जाना कोई समझ की बात थी?
वे लोग ठहरे पक्के रूढ़ीवादी। भी इशरत को इस रंग में देखते तो सवाए लाहौल पढ़ने के और क्या करते? और सचमुच उनकी सास को क्या कुछ बुरा भला कहा जाता कि इतनी सी लौंडिया को न संभाल सकी और आवारा कर दिया। अब रहा फैशनेबल लिबास तो इसके पहनने का कौन निषेध करता है? जिस महफिल में उसका ज़ोर है, वहाँ पहन कर जाओ और अवश्य पहन कर जाओ। अपितु उसे भी कुछ कम कर दो तो तुमसे कोई पूछने वाला नहीं है। आजकल की लड़कियाँ यदि बुरा न माने तो एक बात कहूँ। मैं देखता हूँ कि शिक्षा का इन पर उल्टा प्रभाव पड़ रहा है, क्योंकि ये सदा प्रयत्न करती हैं कि इनकी बात मानी जाए। खैर, ये आपस में सिर फुटव्वल करें तो कुछ हानि नहीं है, परंतु ये लड़कियाँ गजब तो ये करती हैं कि अपनी शिक्षा का दबदबा बूढ़ों और गुरुजनों पर डालती हैं। आखिर बूढ़े क्यों दबने लगे? जब वे समझते हैं कि उन्होंने अपने बाल कुछ धूप में तो सफ़ेद किए ही नहीं। शिक्षा न हो, अनुभव तो है। अब न ये उनकी बात मानती हैं और न वे इनकी। बात बढ़कर दिलों में फ़र्क आ जाता है। बड़े समझते हैं कि नई पौध का दिमाग खराब हो गया है। दो किताबें क्या पढ़ ली हैं कि अफलातून बन गए हैं। नई पौध समझती है कि इन बुढ़ों की अकल सठी आ गई है। पढ़ा लिखा तो खाक नहीं, परंतु प्रत्येक विषय में हमारी बात काटने को इस प्रकार तैयार हो जाते हैं, मानो हमने कोदों देकर शिक्षा पाई है। जब जग का ये रंग है तो आखिर इशरत ज़मानी और उनकी सास इससे कैसे बचे रहती? शायद ही कोई दिन जाता होगा जो किसी न किसी बात पर दोनों में बहसा बहसी न हो जाती हो। बहु हुज्जत पर हुज्जत करती। तर्क द्वारा बात को समझाने के प्रयत्न में हर्बर्ट स्पेंसर और मिल के वाक्य दोहराती, परंतु वे उन सब युक्तियों पर यह कहकर पानी फेर देती कि चल रही लड़की कभी किसी वज यानी धार्मिक व्याख्यान में तो गई नहीं, तुझे क्या मालूम कि बेर की दुम किधर है? तूने जो कुछ कहा पहले तो मेरी समझ ही में नहीं आया। दूसरे, मैं अपने पीर से इसके विरुद्ध सुन चुकी हूँ। भला मैं तुम लोगों की बातें क्या मानती हूँ? इसके पश्चात बी इशरत ने अपनी सास के पीर की अल्पज्ञता के संबंध में कुछ कह दिया तो समझ लो कयामत आ गई। कभी कभार क्या मैं तो हर दूसरे तीसरे दिन इस घर में यही गड़बड़ होती देखता था। इसका कारण था तो ये था कि जानबूझकर बी इशरत सास को जलाने के लिए उनके पीर की चर्चा छेड़ देती थी, या वे चाहती थी कि किसी प्रकार सास का दिल उनके पीर से फेर कर जो छह महीने के छह महीने भेंट शुल्क भेजा जाता है, वह बंद करा दें। वे कहती थी, बेइल्म नतवा खुदारा शिनाख्त, यानी विद्याहीन मनुष्य ईश्वर को नहीं जान सकता। और सास समझती थी कि जाहिरी इल्म दिल का जंग है, बाह्य ज्ञान हृदय का जंजाल है।
सास अपने पीर की करामतें, चमत्कार बयान करते करते थक जाती थीं और बी इशरत ये कहकर उनके हृदय में नश्तर चुभो देती थीं कि आपको धोखा हुआ या आपने गलत सुना। साहिब, सच तो ये है कि अपने पीर के संबंध में कोई बुढ़ा ऐसी बातें नहीं सुन सकता। आखिर इन नए ज़माने वालों को बुढ़ों के पीरों से संबंध रखना क्या आवश्यक है? ये अपने लिए कोई अपडेटेड गुरु बना लें जो बाहर से फरिश्ता और अंदर से शैतान हो। चलो, छुट्टी होती। यही क्या है? प्रत्येक बात में सास बहू में मतभेद होता था। युद्ध के समाप्त होने पर घोषणा हुई कि आज रात परेड के मैदान में आतिशबाजी छुटेगी। सारा शहर उलट पड़ा। बी इशरत और उनकी सास भी गाड़ी में बैठकर वहाँ पहुँची। गाड़ियों की लाइन एक और थी, उसी में इनकी गाड़ी भी ठुस गई। रात को कोई साढ़े नौ बजे महताबी छुटी और इसके बाद सारे मैदान में आतिशबाजी से एक आग सी लग गई। आतिशबाजी अच्छी थी और अच्छी होनी भी चाहिए थी कि किस अवसर पर छुट रही थी। परंतु बी इशरत की सास को एक आँख न भाई। बी इशरत ने प्रशंसा की, परंतु बड़ी बी ने ये कहकर डांट दिया कि कभी आतिशबाजी देखी भी है, इससे अच्छी आतिशबाजी तो मेरे ब्याह पर मेरे ससुरे के यहाँ छुटी थी। इस सड़ियल आतिशबाजी की प्रशंसा करते करते तुम्हारा मुँह शुष्क हुआ जाता है। मलिका विक्टोरिया के ब्याह के उत्सव पर जो आतिशबाजी छुटी थी, यदि वह देखती तो मालूम होता कि आतिशबाजी किसको कहते हैं। बहू ने धीरे से पूछा, अम्मा जान, जब मलिका विक्टोरिया का ब्याह हुआ, उस समय आप पैदा हो चुकी थीं? बड़ी बी ने कहा, पैदा हो चुकी की बात भी खूब रही। अरे, उस समय तो कोई आठ नौ वर्ष की थी। बहू ने पूछा, आपकी आयु क्या है? सास ने उत्तर दिया, ए है, मैंने अपनी आयु लिखकर थोड़ी रख छोड़ी है, होगी कोई पचास साठ की। लो, यूँ हिसाब कर लो कि जब तुम्हारे मियाँ अर्थात मेरा अनवर पैदा हुआ है, उस समय मैं कोई बीस वर्ष की थी। अब अनवर की आयु बहुत हुई बहुत हुई तो कोई पच्चीस वर्ष की होगी। इसके बाद हिसाब लगा लो कि मेरी आयु क्या है। बहू ने कहा, बी अम्मा, उनकी आयु कोई तीस वर्ष की जान पड़ती है। सास ने इस पर ऐसा चुपता हुआ वाक्य कसा कि बी इशरत धम होकर रह गई। बुढ़िया ने कहा हाँ बेटा, सच है, मुझे अनवर की आयु क्यों मालूम होने लगी? मालूम तो तुम्हें होगी, तुम्ही ने तो उसको जना है। ये चोट खाने के बाद भी इशरत कब चुप रहने वाली थी। कहने लगी, अच्छा, आप ही का कहना ठीक सही। अब हिसाब करके देखिए। आप कहती हैं कि जब वे पैदा हुए, उस समय आपकी आयु 20 वर्ष की थी। उनकी आयु आपके हिसाब से 25 वर्ष की है। इस प्रकार तो आपकी आयु 45 वर्ष की हुई। अब 1945 ईस्वी है। मलिका विक्टोरिया की शादी 1840 में हुई थी। उसको 105 वर्ष हुए। फिर मुझे बताइए कि आपने उसकी शादी में आतिशबाजी छुटते कैसे देखा? और हाँ, ये तो बताइए कि वह आतिशबाजी छुटी कहाँ थी? बड़ी बी ने कहा, इसी मैदान में। बी इशरत ने कहा 1840 ईस्वी में तो ये मैदान ही नहीं था, यहाँ तो बड़े बड़े मोहल्ले आबाद थे। अठारह ईस्वी के बाद मकानों को तोड़कर ये मैदान निकाला गया है। जब बड़ी बी इन हुज्जतों से तंग आ गईं तो उन्होंने कहा, बेटा झगड़ा ही क्या है, तू सच्ची और मैं झूठी। गजब खुदा का कि जो अपनी आँखों देखी कहे वह तो झूठा और जो बिना देखे तर्क छांटे वह सच्चा। अब ये भी कह देना कि तुमने अपने ब्याह के दिन आतिशबाजी नहीं देखी और इस तरह की उल्टी सीधी बातें बनाकर मुझे झूठा बना देना। बी इशरत ने कहा, इसमें बातें बनाने की क्या आवश्यकता है? पहले जमाने में आतिशबाजी दुल्हे के घोड़े के सामने छुटा करती थी, दुल्हन पीनस में पीछे पीछे होती थी। उस जमाने में जो कुछ पर्दा होता था उसके ख्याल से रोंगटे खड़े होते हैं। इसके पश्चात आप ही बताइए कि आपने अपनी शादी में आतिशबाजी छुटते कैसे देखी? ये हुज्जत ऐसी थी कि यदि इसके विरुद्ध ये कुछ कहती तो इनके पर्दे पर हर्फ आता, इसलिए चुप हो गईं। परंतु बी इशरत कहाँ मानने वाली थी। उन्होंने कहा, अजी बी अम्मा, पहले ज़माने में जो आतिशबाजी छुटती थी उसमें और आजकल की आतिशबाजी में क्या अंतर है? बड़ी बी ने कहा, बेटा पहले अनार तो ऐसे होते थे कि क्या कहूँ, ये सामने जो वृक्ष है ना, खुदा झूठ ना बुलवाए तो इनसे भी ऊँचे जाते थे और फूल तो ऐसे झड़ते थे कि भई वाह वाह। चरखियों का ये हाल था कि चली तो बस चली, रुकने का नाम ही नहीं लेती थी और उनमें से ऐसे रंग बिरंगे फूल झड़ते थे कि दिल लौट जाता था। अब क्या है, देख लो, जरा अनार छुटा और फुस से होकर रह गया। चरखी ने दो चक्कर खाए और समाप्त। और फूल तो ऐसे बुरे होते हैं कि थू। बी इशरत ने पूछा, बी अम्मा, ये आतिशबाजी क्यों कर बनाते हैं? सास ने उत्तर दिया, मुझे क्या मालूम, क्या मैं आतिशबाज की बेटी हूँ या बहू हूँ जो मुझे आतिशबाजी बनाना आता हो? मियाँ आए तो कहना वे कहीं से नुस्खा लिखवा कर ला देंगे। परंतु बेटा, आतिशबाजी बनाना तो जरा सोच समझ कर बनाना, कहीं ऐसा ना हो सारा घर भक से होकर रह जाए।
बहू ने उत्तर दिया, ए लो, आपने ये क्यों समझ लिया कि मुझे आतिशबाजी की दुकान खोलनी है? मैं तो ये बताना चाहती हूँ कि पहले जो आतिशबाजी बनती थी, उसमें और अब की आतिशबाजी में क्या अंतर है? पहले इसमें पड़ता ही क्या था, बारूद और लौहचून। सास ने कहा, लौहचून क्या बला होती है? बी इशरत ने कहा, ए है, आप ये भी नहीं जानती कि लौहचून क्या है? लोहे के बारीक बारीक कणों को लौहचून कहते हैं। इसी के जलने से आतिशबाजी के फूल निकलते हैं। लौहचून से जो फूल बनते हैं, वे सुनहरी होते हैं और अब आतिशबाजी से हरे रंग का जो फूल निकलता है, वह इसलिए निकलता है कि अब बारूद में एक नहीं, कई प्रकार की चीज़ें डाली जाती हैं। आयरन सल्फेट डाला जाता है, मैग्नीशिया डाला जाता है। बड़ी बी ने कहा, जी अब बस करो, ना मैं आतिशबाज हूँ और ना मेरे बाप दादा आतिशबाज थे। ये नुस्खे उनको बताओ जो आतिशबाजी की दुकान खोलना चाहते हैं। ये भी अच्छी हुई कि आई तमाशा देखने और यहाँ भी लगी अपनी योग्यता बखारने। कुशल रही कि ये सुनकर बी इशरत चुप हो गईं। अन्यथा भगवान जाने बात कहाँ से कहाँ पहुँचती और देखा जाए तो बुढ़िया की बात ठीक थी। आम खाने से मतलब है पेड़ गिनने से क्या लाभ? अब रहा बड़ी बी की जानकारी में वृद्धि करना तो कहीं बुढ़े तोते भी कुछ पढ़ते हैं। ये तो जो कुछ उल्टा सीधा जानते हैं, उसी में मगन रहते हैं और उसी पर उनकी आस्था है। खैर, ये बातें तो ऐसी कष्टदायक नहीं थीं। बड़ी बी जो आक्रमण बी इशरत के खानदान पर करती थी, वह असह्य था। ये तो मुझे मालूम नहीं कि सच है या झूठ। हाँ, कहा जाता है कि बी इशरत के परदादा ने कोई कस्बी यानी वैश्या घर में डाल ली थी, उसी से उसके दादा पैदा हुए। दूसरों की जात में कीड़े डालना शहर वालों का सबसे बड़ा मन बहलावा है। जब भी बी इशरत किसी विषय में अपनी जानकारी का प्रदर्शन करती और बड़ी भी उसका कोई उपयुक्त उत्तर न दे सकती तो शीघ्र ही बात का रुख बदल कर कहती, तुम मैं इन बातों को क्या जानूं? ये चीज़ें तो उनको मालूम होती हैं जिनके खानदान में कोई कोठे की बैठने वाली रह चुकी हो। हम बेचारी घर की बैठने वालियाँ इन बातों को क्या समझें? ये चुटकी ऐसी सख्त होती कि बी इशरत तिलमिला उठती थी। बहुत कुछ जली कटी बातें करती थीं, परंतु बड़ी बी के इस नश्तर की चुभन किसी तरह नहीं जाती थी। जब कुछ बन नहीं पड़ता था तो कहती थी, यदि आपका खानदान बड़ी नाक वाला था तो हम नकटों में ब्याह ही क्यों किया?
इसका उत्तर ये था कि मैं क्या करूँ, मैं तो इस संबंध पर सहमत नहीं थी। तुम्हारे बाप और अल्लाह बख्शे अनवर के बाप में कुछ ऐसी मोहब्बत थी कि बावजूद लोगों के कहने के वे मरने वाले इस संबंध को करने पर अड़े रहे। सबने समझाया भी क्यों खानदान के नाम को बट्टा लगाते हो, परंतु उन्होंने कहा तो यही कहा कि अनवर का ब्याह होगा तो यही होगा, नहीं तो मेरे जीवन में और कहीं नहीं होगा। आखिर तुमको लाए, आप अब तो मर गए, मुझे मुसीबत में फंसा दिया। सारांश में क्या कहूँ, इन सास बहू के झगड़ों से कितना नाक में दम आ गया है। मेरा भी दोनों खानदानों से संबंध है, सब सामने होते हैं। मैं भी कभी-कभी उनके यहाँ चला जाता हूँ। हमारे और उनके घर के बीच में खिड़की है, इसलिए ज़रा ज़रा सी बात की सूचना हमारी बेगम साहिबा हमको दे देती हैं। ज़रा कुछ आवाज़ बढ़ी और ये काम छोड़कर खिड़की के पास जा खड़ी हुई। अब इधर की दुनिया उधर हो जाए, क्या संभव है कि आरंभ से अंत तक झगड़ा सुनने से पहले ये वहाँ से खिसकें? अधिक तो अपनी बेगम साहिबा से इन सास बहू के हालात मालूम होते हैं और कुछ उस समय मालूम होते हैं जब मैं उनके यहाँ जाता हूँ, और बड़ी बी अपना दुखड़ा रोने को मुझे पकड़कर अपने पास बिठा लेती हैं। परंतु मैं ये अवश्य कहूँगा कि बी इशरत हैं बहुत तेज़, पर क्या मजाल जो सास की शिकायत कभी मेरे या किसी के सामने उनकी जिह्वा से निकली हो। जानती हैं कि दूसरों से इन बातों का कहना व्यर्थ है, मुफ्त में बदनामी होती है और लाभ कुछ नहीं होता। हाँ, अपने मियाँ को भरती हैं और अच्छी तरह भरती हैं। इसका परिणाम ये हुआ कि मियाँ अनवर अब अपनी माँ से ज़रा खिंच गए हैं, परंतु पुरानी सभ्यता वालों में बचपन गुजारा है, इसलिए मुँह से उफ नहीं करते। परंतु ये भी आखिर कहाँ तक? यदि यही मरना मारना रहा तो एक दिन उनकी भी जुबान खुल जाएगी और उसके बाद बड़ी बी का भगवान ही राखा है, जीना दूभर हो जाएगा। मेरी तो ये राय है कि या तो अल्लाह मियाँ ये करें कि जिस घर में इस प्रकार के झगड़े आरंभ हो उस घर के बुढ़ों का खात्मा बिलखैर कर दें, या ये बुढ़े और बुढ़ियाँ अपना गला घोंट कर हेरा फेरी के सिद्धांत का पालन करें। म्यूनिसिपल कमेटी में ऐसे लोगों की पहले से सूची तैयार कर ली जाए जो इस प्रकार के झगड़ों से विवश होकर आत्महत्या करना चाहते हैं और विधान में आत्महत्या की धारा के अधीन कुछ अवस्थाओं में छूट दे दी जाए कि ऐसी विवशताओं की परिस्थिति में आत्महत्या अपराध नहीं है। क्योंकि मैं तो ये समझता हूँ कि विचारों और कार्यों की स्वतंत्रता के इस ज़माने में इन पुराने लोगों का जीवन ही असमय की रागिनी है। ये जितनी शीघ्र समाप्त हो जाए, उतना ही अच्छा हो।
दोस्तों, अभी आप सुन रहे थे मिर्ज़ा फरहतुल्ला बेग की लिखी कहानी इशरत ज़मानी बेगम। उम्मीद है ये कहानियाँ आपको पसंद आ रही होंगी। मेरे चैनल पर आने के लिए और इन कहानियों को सुनने के लिए धन्यवाद।